अप देख रहे हैं पहनजाब के सीडिय टीवी दिली के जंतर मंतर पर पहलवानों का धढ़ने का बारवगा दिन है हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं कि जिस तरीके से बारवे दिन भी पहलवानों को समर्थан मिलता हुआ नजर आ रहा है अगर पहले दिन की बात करें तो रविवार के दिन जो है ये लोग तीन पहलवान विनेश फोगाथ, बजरंग पुन्या और साकसी मलिक जो है ये तीनों यो रैसलिंग फैडरेशन ओफ इंडिया के अध्यक्स हैं बर्ज भुसन सरंज सिंग उसके खिलाब धर तुपरा वह किया गया है सिंगlt फैडर फैडर फैर दरज होनी चाहिए और इसके बाद लाफ सप्रीम कोड़ पहलवाओ के बाद पहलवानों के बाह ईसके बाद सब्रूक्स का रुख किया उस्प्रीम फैडू को ने जो दिल्ली पुलिस को अधिश को आधेस दिया। कि इनके ओपर दर्ज की जाए उसके बाद दिल्ली पुलिस की तरफ से एफ आयर जो है वह दर्ज की जाती है और दो एफ आयर एक पासको एक्ट के अनुसार और दूसरी जिस तरीके से एक च्छे महिला खिला डी थी उन्होंने आरोप लगाय था उसके खिलाब जो है एक एफ से समर्थन पहलवानों को मिली रहा है। उसके बावजूद कल दिन में यहां पर बारिस होती है। बारिस होने के साथ-साथ यहां पर कल आम आदमी पारिटी के जो मंतरी है गोपाल राय और सुरभ भारदौाज यहां पर पहुचे थे और अपना समर्थन इनको दियता। वहीं सांगे अगर बात करें तो जीस तरीके से कल दिम्मे बारिसाए और जो है ङहां पर जो बेड़ फोल्डिंग बेड़ है वो लेकर आमाधी पार्यटी के नेता जो है यहाँ पर सोमनाद भारती यहाँ पर पहुचे थे और अपना जो यहाँ पर उनके लिए बैड का अरिजमेंट जो किया था जैसे ही बैड उतरने लगे ऐसे ही दिल्ली पुलिस कर्मी है यहाँ पर उन बैड की अनुमतिना होने का बोलकर उन बैडों को वापिस यहाँ से भिजवाया गया जिसके बाद तीन लोगों को हिरासत में लिया गया लेकिन पूरे घटने करम की बात करें तो कहीं जो पहलवान है उनको गंबीर जो है वो चोट भी यहाँ पर लगी है लेकिन जिस तरीके से इन पहलवानों ने जो पुलिस कर्मी है उसको पकड़ कर यहाँ पर कहा कि जो यहाँ पर जो है उस पुलिस कर्मी ने सरापी रखी ह लेकिन जिस तरीके से आरोप परत्यारोप का दूर रात बर चलता रहा वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्स स्वातिमाल भी यहां पर रात में पोची थी और साथी साथ राज्यसभा सांसत दिपिंदर उड़ा भी यहां पर पोचे थे और अपना समर्थन देते हुगे कह को आने की अनुमती नहीं देती और उसके बाद पहलवानों की तरफ से वीडियो जारी किया गया था कि जो भी लोग जहां पर है वो लोग जंतर मंतर जो है वो जरूर पहुचे लेकिन बुलिस ने यहां पर पूर चारों तरफ से बैरिकेटिंग कर रखी थी और मीडिया को भी अनुमती नहीं थी लेकिन जिस तरीके से जैसे दिन बढ़ता गया ऐसे ऐसे यहां पर जो है लोगों का आना शुरू हुआ और उसके बाद अभी की बात करें तो जो राजसाबद सांसद है दिपंदर उड़ा वो अभी यहां पर पहुचे और उससे सुबह की बात करें है अिनके दर्ज जो है वो किये है कि किस तरीके से इनके साथ रात में यहां पर घटना गटी है इस पूरे घटना करम को बात करें तो रात का जो इंसिडेंट है वो काफी एम हो जाता है जब पुलिस और पहलवानों के बीच जो है जो है नोक-चोक देखने के लिए मिली है डिल्ली से कमल कुमार कंसल नहों देटेम्स पंजाब के स्रीट टीवी